मय्या कहां से आयी हो मिरी माँ? नागपुर से नागपुर तो कौन कौन है आपके घर में? अकेली हो कौन लेकर आया है आपको? पडोसी कहा है? ये पडोसी बात कराईए पडोसी भाईया से गुरुजी कुरा क्या नाम है आपका? लक्षमि नारायन दुवेधी तो आप प्रभु पडोसी है मैया के मैं हनमान मंदिर में पुजारी हूं गुझी अच्छा और मैं रहने वाला तो यंपी कहूं यह मैया आपके हां रहती है आस-पास कौन है आपकी यह उस मंदिर में हम पुजारी है इस बस्ती में रहती है तो तो क्या हाला थे मैया के क्या वहां कि स्थिती है यह मैया मंदिर में ऐसी पुछा पुछा करती थी जाडू पुछा जाडू पुछा मंदिर में और इनके जो इनके कोई संतान नहीं है संतान नहीं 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 गुर जी और जो इनके बाबा जी थे वो गुर्जा जगे कु चलनी पाता था और जो बाबा जी गुजरे थे तो सबस्ती के लोग उनका मिल करके सब कारकरम किये फिरे एक-दो महने तक किराय से रही पिर चलनी पाया इनकी बहन है बहन ले गई थी अपने पास एक-दो महने रखी फिर उसके बाद ये आकर के रोज हमारे मंदिर में आकर क कि रोती थी कि हमारा जीवन में कोई नहीं है इस वजए से हमको ऐसा सब्लीव हो रहा है और ये पहर से भी अपंग थी चलनी पाती थी अच्छा पाओं से चलनी पाती अच्छे से जिर गई थी तो कुछ लग गया था तो इसकी वजए से ये आकर के रोती थी मंदिर में बो का इसा नहीं है और आपकी हम काता सुनते थे इस वजए से हमारा ऐसा हुआ कि ठीक है मया से बात करेंगे मैया बहन के घर गई ठी रहने के लिए तो फिर दबने रक्ख घा क्या दो मेना रही दो मेनी रही अच्छे नहीं लग आ अच्छे से नहीं लग और प्र याज से रूम छोटा सा है, कब जाओगी बिंडवन, अनातासरम में, और ये परिवार से हमारा समवन खराब हो गया, आप रहती हो तो यहाँ, ऐसे बहुते. बहन के बेटे ने बोल दिया, कि आप जाओ वरंदवन, और मैया का कोई नहीं है, तो पुजारी जी लेके आए हैं, देखिए, भारत के कौने कौने से, मैया आप कहां से हो, नागपुर से, तो आपका यहाँ रहने का कोई पैसा तो नहीं लिया हम नहीं, नहीं लिया, कोई श कल से आई, कल से, तो यह मा का एक भी रोपे शुलक नहीं लगा, मंदर में जाडू पहुचा करके गुजारा करती थी, कोई सहारा नहीं, इन बे सहारा माओं का सहारा बनाने के लिए ही, भगवान ने यदास अनिरुद्ध को इस संसार में भेजा है, जाओ, इन माओं की करें, अब देखो, आप लोगों से जब दो रोटी मिलती है, तो वो रोटी हमके ले नहीं खाते हैं, माओं में बाट कर खाते हैं, इसलिए कहता हूँ, कि इन माओं की सेवा के लिए, आप सब को अपने इन हाचों को बढ़ाना चाहिए, इन माओं का अपना कोई होता, तो यहां क्यों आती, कोई योँ ही ठोड़ी घर छोड़ता है, मजबूरी है, बहनों के घर भी कब तक रहेंगी, कौन भला कब तक रखता है, कौन कब तक खिलाता है, वो तो भगवान ने दास पर क्रिपा की, आप सब का प्यार आश्रवादर सहयोग है, कि गौरी गुपाल मे यह 280 माताएं थी, आज 280 माताएं हो गई, यह मावी जुड़ गई, मैयाव आप यही रहिएगा, यह दास अनिरुद्धा आपका बेटा बनकर सेवा करेगा, हम सब आपके बेटा हैं, क्यों? आधा घंटा ज्यादा काम करना, यह सोच करके आपकी येक माता गौरी गुपाल अस्रम में, इन माव की सेवा क्या? अच्छा बताओ, अनिरुद्धा चार कोई काम करता है के नहीं करता? काम करता है, काम करना पड़ता है ना साहब, 2801 माएं हैं तो काम तो करना पड़ेगा, बिना काम के यह होगा, इसलिए आप सब, आप बताओ, यह माव की सेवा यदी आप यहां हो रही है, तो क्या यह राष्ट की सेवा नहीं है? क्या यह देश की सेवा नहीं है? सावन का महिना है, संकर जी, शिवलिंग की सेवा हो, भगवान सिव की सेवा हो, पर इन माव का सहारा बनेंगे, तो भगवान शिव जरूर प्रसन होंगे कि आप किसी का सहारा इसलिए सबसे वड़ा रुद्राविशेक तो ये है किन माओं की शेवा का सहयोग किया जाए आप सब इन माओं को भोजन दे सकते हैं इन माओं के लिए ये गॉरी गोपालास्तरम का निर्मान हो रहा है इस निर्मान में आप निर्मान कार्यों में इंट का आप सिमेंट का टाइल का पच्छर का चौखट का खिड़की का दरवाजे का इन माओ के लिए इतना बड़ा आश्रम बन रहा है अब देखिए यह माँ आई अब बताओ यह जरूरत मंद माता है के नहीं उत्तर दो ऐसी जरूरत मंद माओ के लिए दरवाजे खुले हैं पर अब जगह थोड़ी बचिए आश्रम में पूरा भरा है माताओं से इसलिए तो यह बनाना पड़ा अब बनाना पड़ेगा तो उसमें खर्चा तो लगेगा इसलिए अपनी अपनी कमाई का कुछ एक परसेंट दो परसेंट सेवा से जोडते रहो सदा ताकि आपको माओं की सेवा का अश्रिवाद मिल सके दुआएं मिल सके इन माओं के लिए आप एक माओं को गोद लीजिए कि मैं एक माओं का सहारा बनूंगी या बनूंगा यहां माव की सेवा के साथ मैयाव आप यहीं रहिए प्रैम पुरूबा कि यहां आपको कोई तकलीफ तो नहीं लगी आप खुश है यहां ठीक है ठीक है यहां अच्छा लगा जो भी आपने देखा बहुत अच्छा लगा अब आपका आप यह मत कहना आप कभी कि आपका बेटा नहीं है अब यह दास अनिरुद्ध हम सब आपके बेटे हैं आप हो हम सब आपके बेटे बनकर अपनी मा की सेवा करें यहां पर संतों का भोजन बढ़ता है संत लोगों के लिए अन्यचेत्र चल अखंड रसोई चलती है आप भी एक दिन की रसोई बटवाओ यहां पर गायों की सेवा आप भी गाय की सेवा बद्यार्थियों की सेवा आप भी एक बच्चे को सिख्छा देने के लिए आगे आओ बच्चों का आप ड्रेस बनाओ कि हमारी तरफ से बच्चों को कपड़े अब एक सो पचास विद्यार्थी है एक एक सेवा आप लोग ले लो कि हमारी तरफ से एक बच्चे को पढ़ाया जाए हमारी तरफ से बच्चों को ड्रेस हम देंगे पुस्तक हम देंगे खर्चे तो लगते ही हैं चाहे आप दो या मत दो पर आपका सपोर्ड जरा मिलता है न तो काम आसान होता है कारे तो कर नहीं है करने वाले तो भगवान है हमारा भी धन लग जाए तो पावन हो जाता है इसलिए आप भी किसी बच्चे को गोद लो आप भी किसी बच्चे को सिक्षित करने में सहयोग करो गायों को भूसा चारा एक गवदान करो आपकी और से गाय गोरी को पाल में रहे एक दिन की रसोई आप बटवाओ कि हमारी तरफ से संतों को भक्तों को भरपेड भोजन मिले आओ आप मैंसे गुछ दानवीर महापुरुशों ने यहां की सेवाओं के लिए अपने हाथ आगे बढ़ाए हैं मैया आप यहीं रहिए दास सेवा सदा आपकी करेगा आप मैंसे गुछ दानवीर महापुरुशों ने किसी एक मा को गोद लिया तो किसी ने अन्यच्छेतर बटवाया तो किसी ने रसोई बटवाई एक माता मेरे पास आई बोले बेटा यह मेरी तरफ से अन्यदान कर दो मैंने कह मा हो जाएगा मैया बोली बेटा पैसे बहुत थोड़े हैं मैंने कह मा पैसे थोड़े हैं तो क्या हुआ आपकी स्रद्धा तो बहुत है ना स्रद्धा से सबकार्य होता है पैसे थोड़े हैं चल जाएंगे स्रद्धा तो हो अरे देने का भाव तो हो हम ये नहीं कहते के आप हजारों दो, लाखों दो एक रुपए देने के लायक हो एक नमक का ढेला देने के लायक हो इतना सदो ना देने वालें से तवा बहुत अच्छे हैं कि आपने कुछ तो दिया और देखो आप देते क्या है जो ईश्वर ने आपको योग बनाया होगा आप हजार देने के लाइक हैं लाख देने के वो तो ईश्वर जिस काविल आपको बनाए जिस लायक आपको बनाए इश्वर ने भगवान राम की सेवाई की गिलेहरी ने भी तो की थी बड़े बड़े बंदर भालू पत्थर डाल रहे थे राम सेतु के निर्माण में तो गिलेहरी का भी तो अपना योगदान था हम बड़ा सहयोग नहीं करने लायक हैं तो गिलेहरी की तरह कुछ कण सेवा से जुड़े बस आपका धन गौरी गोपाल की तमाम सेवाओं से जुड़ना चाहिए आप मैसे कितने लोगों ने यहां की सेवाओं को अपनी आखों से देखा जिनने देखा वो हाथ उठा के बताए आप लोगों ने आज भी नहीं देखा देखा तो आप लोगों को अच्छा लगा किस किस को अच्छा लगा सेवाओं चलती रहनी हैं आप कितने लोग चाहते गौरी गोपाल की सेवाई अखंड चलती रहें तो आप सब आश्रवाद दीजी अपने इस बेटे को अपने इस भाई को अपने इस पुत्र को कि ये सेवाई चलती रहें